वेलकम टू इस्टेनो वित्पारस निक्टेशन स्टार्ट होगी पांस सेकंड बाद स्टार्ट अध्यक्ष जी किसी भी देश की विदेश नीती अपने में कोई स्वतंत्र नीती नहीं होती वरन वेह किसी देश की अंत्रिक नीती को इसपश्ट करती है उधारन के लिए हम अमरिका को ले सकते हैं उसने अपने यहां अधिक अन पैदा किया और जब उसके पास अनाज फालतु बच गया तब वेह अपने बकाया अनाज की बिकरी के लिए ऐसे देशों की तलास करने लगा जो उधार पर माल ले सकते हो किन्तु हमारी आंत्रिक नीती ने यह तै किया कि खर्चीले ढंग से सरकार चलाएंगे और स्वेदेशी मुद्रा की कोई रासी हमारे पास नहीं बचेगी हमने कर भी लगा दिये और मुद्रा प्रेसार भी कर दिया कुछ संकट पढ़ने के बाद इस बात की आवेसिक का ता को नहीं समझा कि उस पैसे का कहीं अन्यत्र उपियोग कर सके पहरा स्री मान मुझे माननिय प्रधान मंतरी जी के इस कथन पर दुख होता है कि दुनिया के अमीर और गरीब देशों का अंतर लगातार बढ़ता जा रहा है मैं उनसे यह पूछना चाहती हूँ कि भारत की विदेश नीती ने उस अंतर को घटाने की क्या कोशिस की है क्या भारत सरकार ने कभी दुनिया की पंचायत में यह कहने की हिम्मत की है की बालिग मताधिकार के आधार पर यू एन ओको का चुनाव होकर एक संसद बनाई जाए और क्या आप में यह देखने की हिम्मत है की फोज के हिसाब से कर लगा कर एक विकास का खाता खोल दिया जाए जो देश विक्सित है उनके मजदूरों का एक घंटा हमारे देश के मजदूरों के सो घंटों के बराबर माना जाता है क्योंकि उनके पास साधन है इसलिए यह अंतर और भी बढ़ता चला जा रहा है किसी देश के अंदर आंतरिक नीती में अमीरी और गरीबी का अंतर बढ़ता चला जा रहा हो और वहे दुनिया के देशों में विद्यमान अमीरी और गरीबी के इस अभिसाप को समाप्त करेगा यह समझ में आने वाली बात नहीं है पहरा अब मैं आपका धियान एक और बात की और दिलाना चाहती हूँ पुर्वी जर्मनी को मान्यता देते हमें परेसानी होती है इसलिए कि सायद पश्यमी जर्मनी को बुरा लगे लेकिन पश्यमी जर्मनी ने तो अपनी रक्षा का भार दूसरों पर छोड़ दिया है उसने अपनी पूरी सकती इस बात पर लगा दी है कि अधिक से अधिक उत्पादन किया जाए आपने जो समय दिया उसके लिए मैं आभार प्रदर्शन करता हूँ और आपका धन्यवाद करता हूँ